नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है winners institute के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। आप सभी का मैं उन्नति जैन कक्षा में स्वागत करती हूँ। जल्दी से कक्षा में शामिल हो जाइए ताकि आज की कक्षा को शुरू किया जा सके। सभी को गुड इवनिंग, जय श्री महाकाल, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। सभी को सादर जय हिंद। कक्षा में शामिल हो जाइए, कक्षा शुरू हो चुकी है। वैशाली, मनीष, सभी का स्वागत है जी। अभी जैसा कि आप सभी को पता है, जस्ट अभी ही मैंने महात्मा गांधी की जयंती दिवस आपको सबके समक्ष मनाई है और जितने भी गांधी जी से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उनके बारे में डिस्कशन किया है। लेकिन इस कक्षा में कल की क्लास में जो कल एक, अ, संडे एफएलटी हुआ था उसका वीडियो सॉल्यूशन है। फटाफट हम उसका वीडियो सॉल्यूशन करते हैं। आप चेक करिए कि आपने कौन से प्रश्न सही किए और कैसे कैसे प्रश्न आए थे। अगर आप पे बने हैं तो वो भी बहुत अच्छी बात है और नहीं भी बने हैं तो भी कोई दिक्कत है नहीं है। चलिए, आपको ये पूरा वीडियो सॉल्यूशन का जो पीडीएफ है वो आपको कहाँ पर मिल जाएगा, वो winners institute के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। आप सभी स्टूडेंट यहाँ से उसको देख सकते हैं। चलिए, जो दो अक्टूबर की क्लास है मैंने क्लास ले चुकी है और बाकी क्लासेस आपकी आगे मिलने वाली हैं, उनको भी ज्वाइन कर लीजिए। जल्दी जल्दी आ जाइए सारे स्टूडेंट। पहला प्रश्न आया था कि राख का टीला निम्नलिखित में से किस नवपाषाण स्थल से संबंधित है? Mound of the ashes is related to which of the following Neolithic sites? Budihal, Sangan Kullu, Koldihwa या ब्रह्मगिरी? बताएं जी। आप सभी ने इसका उत्तर दिया होगा और आप सभी ने इस प्रश्न का उत्तर सही भी किया होगा कि रंग राख का जो टीला था वह संगन कुल्लू में मिला था। याद रखना स्टूडेंट, है ना। जो बुदिहाल है ना वो कर्नाटक का एक पुरातात्विक स्थल है, याद रखना, नवपाषाण काली से संबंधित है और यहाँ पर आपको पशु वध के साक्ष्य देखने को मिले थे। फिर अगर हम बात करते हैं कोल्डिहवा का, तो यह क्षेत्र उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद या फिर प्रयागराज से संबंधित स्थल है। यह जो क्षेत्र है वो बेलन नदी के तट पर स्थित है, बेलन नदी के तट पर स्थित है, याद रखना, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान से आप थोड़ा सा व्याख्या सहित पढ़ेंगे तो शायद आपको क्वेश्चंस अच्छे से अटेम्प्ट हो जाएंगे। प्रश्न क्रमांक दूसरी की दो की ओर बढ़ते हैं कि छह माह के बच्चे को कैसा आहार दिया जाना चाहिए। What kind of food should be given to a six month old child? पूरक आहार, तरल आहार, अर्ध तरल आहार या फिर ठोस आहार? बताएं। Complementary diet, liquid diet, semi liquid diet या फिर सॉलिड फूड। छह माह के बच्चे को कैसा आहार दिया जाना चाहिए? ये तो बात तय है कि आहार तो देना ही पड़ेगा, लेकिन जो आहार का फॉर्म होगा वो आपको लिक्विड डाइट के फॉर्म में सिक्स मंथ ओल्ड बेबी को देना चाहिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। निम्नलिखित साहित्य की शास्त्रीय पुस्तकों में से कौन गुप्त काल में लिखी गई थी? Very good question. Which of the following classical book of literature was written during the Gupta's period? Amarkosh, Kamasutra, Meghadutam या मुद्रा राक्षस। निम्न में से वे कौन सी शास्त्रीय पुस्तकें हैं या साहित्य है जिनका लेखन गुप्त काल में किया गया था? प्रश्न आपके समक्ष यह पूछा गया था। अगर हम बात करते हैं तो अमरकोश, कामसूत्र, मेघदूतम और मुद्रा राक्षस, इन चारों ही किताबों का जो लेखन किया गया था वो गुप्त काल में ही किया गया था। अमरकोश का लेखन आपको यहाँ पर मिलता है अमर सिंह के द्वारा, अमर सिंह के द्वारा। मेघ मेघदूत का जो लेखन किया गया था वो कालिदास के द्वारा, ये भी आप सभी को जानकारी है। इसलिए ये चारों के चारों जो लेखन किए गए थे वो लेखन किए गए थे गुप्तास काल में। प्रश्न क्रमांक चौथे पर बढ़ रहे हैं। किस राज्य के काले चावल, जिसको चा खाओ को भी बोला जाता है, को जीआई टैग मिला है? Black rice Chakhao of which state has got GI tag, बताना जरा। कर्नाटक, मणिपुर, मध्य प्रदेश और अरुणाचल प्रदेश। आप सभी ने इस प्रश्न का भी उत्तर लगाया होगा। सही उत्तर है मणिपुर। मणिपुर के चावल, काले चावल जिसका नाम है चाखाऊ, इसे बिल्कुल क्या मिला है? जीआई टैग मिला है। चिपचिपा चावल है ये, एक विशेष प्रजाति का या विशेष प्रकृति का चावल है जो कि मणिपुर में इसकी खेती की जाती है। ठीक है, ये विशेष प्रकार की चावल है और इसकी सुगंध भी विशेष प्रकार की आपको देखने को मिलेगी। प्रश्न क्रमांक पांचवें पे चलेंगे। मानसून के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? Which of the following statement is correct regarding to monsoon? Monsoon शब्द तमिल भाषा से लिया गया है और यह हर महीने हवा की दिशा में मौसमी उलटफेर को व्यक्त करता है। ये प्रश्न एक बार पीएससी में पूछा जा चुका है। सिंगल प्रश्न था ये कि मानसून शब्द किस भाषा का शब्द है। पीएससी इंडिपेंडेंट ये प्रश्न पूछ चुकी है। दूसरा विकल्प दे रहा है कि मानसून शब्द अरबी भाषा से लिया गया और यह हर महीने हवा की दिशा में उस मौसमी उलटफेर को व्यक्त करती है। मानसून शब्द तमिल भाषा से लिया गया है और हर एक वर्ष के दौरान हवा की दिशा में मौसमी उलटफेर को व्यक्त करती है। मानसून शब्द अरबी शब्द से लिया गया है और यह एक वर्ष के दौरान हवा की दिशा में उलटफेर करती है। The word monsoon is derived from the Tamil word and express the seasonal variation in wind direction every month, one year और एवरी मंथ अरबी और तमिल के रूप में पूछा गया है।
सही उत्तर होगा आपका डी फॉर डॉल कि भाई साहब ये अरबी भाषा का शब्द है और एक वर्ष के दौरान हवा की दिशा में मौसमी उलटफेर को व्यक्त करती है। तो प्रश्न क्रमांक पांचवें का उत्तर हो रहा है आपका डी फॉर डॉल। प्रश्न क्रमांक छठवें की ओर कक्षा को आगे बढ़ाएंगे। निम्नलिखित में से कौन नूरजहां जुंटा का सदस्य नहीं था? Who among the following was not a member of Noor Jahan? Hidayatullah, Asaf Khan, Mahabat Khan या फिर खुर्रम? बताएं। जी भाई, खुर्रम भी शामिल थे, ठीक है। अगस्त बेग, अगस्त बेगम भी थी, असमत बेगम भी शामिल थी, याद रखना। असमत बेगम भी नूरजहां के ग्रुप में शामिल थी। भाई आसफ खां तो शामिल थे ही थे, पिताजी अहमदुल्ला भी थे, माता भी थी, सब शामिल थे। कौन शामिल नहीं था? तो महावत खां शामिल नहीं थे। यह नूरजहां से संबंधित नूरजहां जो जुंटा घटना है एक महत्वपूर्ण है, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक सातवें की ओर। इंडियन ओपिनियन पत्रिका के संपादक, अब भी मैंने इसके पहले पांच बजे से छह बजे तक महात्मा गांधी स्पेशल जो एक क्लास ली है उसमें ये क्वेश्चन कराया था अभी अभी ताजा ताजा, तो जितने लोग उसमें थे उनको पता होगा कि महात्मा गांधी, एम के गांधी, अल्बर्ट वेस्ट, महादेव देसाई या मनसुख लाल। बताए, संपादक पूछा गया है, प्रथम संपादक पूछा गया है। प्रथम संपादक, the first editor of Mahatma Gandhi Indian Opinion magazine was Mansukh Lal थे, याद रखना मनसुख लाल संपादक थे महात्मा गांधी की इस पत्रिका के। प्रश्न क्रमांक एट, निम्नलिखित में से किस देश की सीमा चीन से नहीं लगती? Which of the following country does not share its border with China? Cambodia, Laos, Vietnam या फिर म्यांमार? बताए प्रश्न क्रमांक आठवें का। चीन देश की सीमा सबसे अधिक देशों से लगती है, सबसे अधिक देश से लगती है, ये बात आपको पता है क्या? लगती है, ठीक है। किन किन देशों से लगती है थोड़ा सा देख लो, कुछ कुछ तो देख ही लेते हैं भाई, ठीक है। उत्तर कोरिया, रूस, मंगोलिया, कजाकिस्तान, ठीक, फिर भारत, नेपाल, भूटान। भारत में भी थोड़ी सी, नेपाल को तो हम लिख ही लेते हैं, नेपाल, भूटान, म्यांमार, लाओस और वियतनाम। क्या पूछा गया है? नहीं लगती पूछा गया है। किस देश के सीमा से नहीं लगती है? कंबोडिया से नहीं लगती है, लाओस, वियतनाम और म्यांमार से लगती है। तो सही उत्तर होगा आपका ए फॉर एप्पल। चलिए आगे बढ़ते हैं, प्रश्न को नौवा है, अच्युत गामिनी शब्द किस नगर से संबंधित है? Very good question. The word Achyut Gamini is related to which city? बताएं। अच्युत गामिनी, जल्दी से बताओ, आपको पता होगा। विदिशा, आगरमालवा, उज्जैन और अमरकंटक। मध्य प्रदेश की सबसे पुरातन सिटी, पुरातन नगरी, जिसको अवंती उज्जैनी भी कहा जाता है, मोक्ष गामिनी भी कहा जाता है, उज्जैन का ही प्राचीन नाम आपको अच्युत गामिनी के रूप में देखने को मिलेगा, है ना। और अच्युत गामी को ही ऐसा बोला जाता है कि उज्जैनी नगर का विकास या फिर इसके संस्थापक के रूप में इन्होंने अपना काम किया था। ठीक है, क्या क्या है उज्जैन में? तो उज्जैन में, मध्य प्रदेश में दो ज्योतिर्लिंग हैं, मध्य प्रदेश में दो ज्योतिर्लिंग हैं, उसमें से एक ज्योतिर्लिंग महाकाल यहीं पर है। किस नदी के तट पर है? तो क्षिप्रा नदी के तट पर है। और मध्य प्रदेश का एकमात्र स्थान है जहां पर सिंहस्थ यानी कुंभ का मेला आयोजित किया जाता है, एकमात्र स्थान जहां पे सिंहस्थ का आयोजन किया जाता है। मध्य प्रदेश का एकमात्र स्थान जहां पर जंतर मंतर है और साथ ही साथ यहाँ पर स्थापित किया गया है महाकाल लोक। क्या स्थापित किया गया है? महाकाल लोक की स्थापना भी यहाँ पर की गई है। ठीक है, चलिए प्रश्न क्रमांक दसवें की ओर बढ़ते हैं। एक ग्राम वसा के ऑक्सीकरण में कितनी कैलोरी ऊर्जा मिलती है? How many calories of energy is obtained from oxidation of one gram in fat? एक ग्राम फैट से बताएं जरा। बिल्कुल, वसा का जब ऑक्सीकरण होता है तो आपको 9.3 कैलोरी ऊर्जा मिलेगी, ये बात याद रखना, है ना। चाहे प्रोटीन ले लो चाहे कार्बोहाइड्रेट ले लो, लेकिन फैट लोगे तो फैट सबसे ज्यादा एनर्जी आपको देगा 9.3 समथिंग। सीप नदी का उद्गम स्थल है, the origin of Seep river is Sheopur, Dhar, Balaghat या सतना। प्रश्न क्रमांक 11, सीप नदी श्योपुर जिले से, कहां से? श्योपुर जिले से, पनवाड़ा गांव, पनवाड़ा गांव से यहां से निकलती है और राजस्थान के सवाई माधोपुर में जाकर के समा जाएगी। तो पनवाड़ा ग्राम आपको याद रखना है सीप नदी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, यूनिवर्सल मानक समय का आविष्कार किसने किया? Who invented universal standard time? Enrico Fermi, Adolf Gaston, Sandor Fleming या फिर बेनोइट फॉरिनेन रोन। बताइए यूनिवर्सल स्टैंडर्ड टाइम बताओ।
जी बिल्कुल सही, आप लोगों ने स्टैनफोर्ड फ्लेमिंग लगाया होगा, जिन्होंने यूनिवर्सल स्टैंडर्ड टाइम को आविष्कार किया था, याद रखना। प्रश्न क्रमांक तेरहवा, किसने 1921 में पहली बार पूर्ण स्वतंत्रता को मांग को उठाया? Who raised the demand for complete independence for the very first time 1921? Maulana Mohammad Ali, संपूर्ण स्वतंत्रता की मांग, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी या फिर मौलाना हसरत मोहानी? बताना। जी बिल्कुल, मौलाना हसरत मोहानी वह व्यक्ति थे जिन्होंने 1921 में अहमदाबाद से अहमदाबाद से पूर्ण स्वतंत्रता की मांग को सबसे पहले उठाया था, मौलाना हसरत मोहानी। प्रश्न क्रमांक चौदहवें की ओर बढ़ेंगे। सुजाक रोग का संक्रमण किसके कारण होता है? कई बार ऐसे रोग आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं जिसका हिंदी का आपको नहीं भी पता होगा, अगर आप उसका इंग्लिश टर्म पढ़ोगे तो आपको तुरंत पता चल जाएगा कि वह रोग कौन सा है। यहाँ पर what causes gonorrhoea infection, gonorrhoea infection आपने पढ़ा होगा, वह रोग किसके कारण होता है? जीवाणु, वायरस, परजीवी या पोषक तत्वों के कारण? बताओ। एक ट्रिक है जीवाणु के द्वारा, ये जो, जो सुजान रोग है गोनोरिया, वह किसके कारण होता है? बैक्टीरिया के कारण होता है। और बैक्टीरिया के कारण होने वाले रोग यदि तुम्हें याद करने हो तो इसकी एक ट्रिक याद कर लेना, याद आ गई मुझे तो याद कर लो। बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले रोग टी टू के टू निगोड़ी है, हाई कर देना इसको, टीवी प्लेयर। ये पूरे रोग है जो जीवाणु के द्वारा यानी बैक्टीरिया के द्वारा होते हैं, और विषाणु के द्वारा यानी वायरस के द्वारा होने वाले रोगों की ट्रिक है कि ए मेरे पोहे, ए मेरे पोहे, ई खस हरे, खसरा वाला, ई खस हरे हरे, छोटरे, छोटरे मतलब छोटी माता, ट्री मतलब ट्रैकोमा, छोटरे, चे, चे मतलब चेचक, छोटरे चे, कांची, कंजंक्टिवाइनस और चिकनगुनिया। अगर ऐसी ट्रिक याद कर लोगे तो आपको सब याद हो जाएगा, आपको ये सारी की सारी चीजें याद हो जाएंगी। बैक्टीरिया के द्वारा होने वाले रोग और विषाणु यानी वायरस के द्वारा होने वाले रोग। ध्यान से इसको डिटेल कर सकते हो। A for AIDS, meningitis, rabies है ना, पोलियो, हेपेटाइटिस है ना, फिर इन्फ्लुएंजा, खर, ख-, खसरा है ना, और बाकी सारी रोग आपको मिल जाएंगे यहाँ पे, तो जरूर देख लेना। ट्रिक को अगर स्क्रीनशॉट लेना है तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, जैसा भी आपको सही लगे, ये पूरी की पूरी ट्रिक है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही नहीं है? Which of the following statement is not correct? मृग तृष्णा एक प्रकाशिक भ्रम है जो प्रकाश के पूर्ण परावर्तन से होता है, है ना। Mirage is an optical illusion which arise from total internal reflection of light. Search light में अवतल दर्पण प्रयोग किया जाता है। Concave mirror is used in search light. गर्मी में सामान्यतः सफेद या हल्के रंग वाले कपड़े गाढ़े रंग के कपड़ों की तुलना में अच्छे माने जाते हैं। Yes, very good. In summer generally white और light coloured clothes are considered better than dark colour clothes. Doctor नाक कान और गले की जांच के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग करते थे। Doctor use a convex mirror to exam examine the nose, ears और थ्रोट। बताएं 15 का आंसर, 15 का आंसर सही नहीं है पूछा गया है, सही नहीं है। डॉक्टर नाक कान और गले की जांच करने के लिए उत्तल का प्रयोग नहीं करते हैं। ठीक है, डी आंसर ठीक है। आज एक साथ दो दो क्लास, यस दो दो क्लास हो गई है ना, बैक टू बैक हो गई और पूरे दिन में बहुत सारी क्लासेस हो गई। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा सिस्टम यूनिट का भाग है? कंप्यूटर आ गया है। Which of the following is a part of system unit? Monitor, CPU, CD ROM और फ्लॉपी डिस्क। बताना जरा, सिस्टम यूनिट के पार्ट, सिस्टम यूनिट के पार्ट कौन कौन आते हैं भाई? सीपीयू भी आएगा, मदरबोर्ड भी आएगा, रैम भी आएगा, रोम भी आएगा, हार्ड डिस्क भी आएगा। याद रखना, ये कई बार स्टूडेंट भूल जाते हैं। हार्ड डिस्क भी आएगा और पीएसयू भी आएगा। ये सब कंप्यूटर सिस्टम के पार्ट्स होंगे, याद रखना। तो दिए गए विकल्प के अनुसार प्रश्न क्रमांक 16 का आंसर होगा सीपीयू, क्योंकि बाकी सभी सिस्टम यूनिट के पार्ट्स नहीं हैं। Control processing unit. Question number 17 है, एक मानक सिंगल लेयर डीवीडी आमतौर पर कितना डेटा रख सकती है? How much data can standard single layer DVD, DVD typically hold? 2.7 GB, 4.7 GB, 8.5 GB या फिर 9.4 जीबी। 17 का उत्तर क्या होगा?
ठीक है, पूछा गया है सिंगल लेयर, और अगर डबल लेयर हो, अगर क्वेश्चन में डबल लेयर पूछ लिया जाए तो क्या करोगे भाई? चलो पहले सिंगल लेयर कर देखते हैं। अगर सिंगल लेयर आपकी डीवीडी है तो उसमें 2.7 नहीं 4.7 जीबी डाटा आप फिल कर सकते हो, और अगर डबल लेयर है तो आपके पास 8.5 जीबी डाटा रखने की सुविधा होगी, याद रखना। 8.5 डबल लेयर के लिए, 4.7 सिंगल लेयर के लिए, याद रखना। ठीक है, चलिए अठारवा, गन मेटल किस धातु की बनी होती है, किस मिश्र धातु की? Gun metal is made of which alloy? Copper tin zinc, copper lead silver, copper zinc lead या कॉपर आयरन निकेल, बताना। क्वेश्चन नंबर 18, बोलो। सही उत्तर है कॉपर टिन और जिंक। जो कॉपर का रेशियो रहेगा उसमें 88% of copper and then tin का रेशियो रहेगा 10% ऑफ टिन एंड जिंक का जो रेशियो रहेगा 2% ऑफ जिंक। इस प्रकार के रेशियो रहेंगे कॉपर, टिन और जिंक से मिलकर के आपको गन मेटल एलॉय फॉर्म में मिल जाएगी। नेक्स्ट है, लोकसभा और राज्यसभा, राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल 5 से बढ़ाकर 6 वर्ष कर दिया गया। The term of Lok Sabha and State Legislative Assembly was increased from 5 to 6 year. बताइए किस संविधान संशोधन, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट था जिसमें लोकसभा और राज्यसभा का, राज्य विधानसभाओं का कार्यकाल बढ़ा दिया गया था? बयालीसवां ही वह समय था, 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट, जिस टाइम पे लोकसभा और स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली का जो कार्यकाल था उसको बढ़ा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 20, 2020, रंगों की तीव्रता की मापन के लिए किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? Which instrument is used to measure the intensity of intensity of colours? Chronometer, antinometer, cryometer या कोलोरीमीटर? कोलोरीमीटर को ही तो बोलते हैं भैया वर्णमापी, वर्णमापी कोलोरीमीटर, इसी का प्रयोग किया जाएगा किसको मापने के लिए बेटा? रंगों की तीव्रता, इंटेंसिटी ऑफ कलर्स। आगे, यशवंत सागर जिसे 2022 में Ramsar site, very important question, star लगा सकते हैं, साइट घोषित किया गया, यह किस जिले में है? Very good. Yashwant Sagar which has been declared a Ramsar site in 2022 is located in which district? Mandsaur, Dewas, Indore और भोपाल। बताओ इंदौर निवासियों। वेरी गुड सारा, मोस्ट फास्टेस्ट आंसर है ना। इंदौर में यशवंत सागर है जिसे 2022 में आपने रामसर में शामिल किया गया। इंदौर में एक सिरपुर भी है जिसको भी रामसर साइट में शामिल किया गया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इंदौर में ही यशवंत सागर, इंदौर में ही सिरपुर दोनों ही रामसर साइट्स में इंक्लूड की गई हैं। केंद्र और राज्यों के बीच विवाद पर निर्णय के लिए भारत के सर्वोच्च न्यायालय की शक्तियां निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत आती हैं? The power of Supreme Court of India to decide on dispute between the centre and the state fall under which of the following. Very good answer है। एक ही काम है सुप्रीम कोर्ट का, ध्यान से देख लो। परामर्शकारी क्षेत्राधिकार, अपीलीय क्षेत्र क्षेत्राधिकार, मूल क्षेत्राधिकार या फिर परामर्शकारी अपीलीय क्षेत्रकार। बिल्कुल मैंने बोला एक ही काम है, प्राथमिक काम है सुप्रीम कोर्ट का सबसे पहले केंद्र और राज्य की जो विवाद है उनका डाइल्यूट करना, उनको सॉल्व करना, तो ये इनका मूल क्षेत्राधिकार है, ये बात आपको ध्यान रखना है। ओरिजिनल ज्यूरिडिक्शन इनका काम है। नीचे दिए गए कूटों संकेतों का उपयोग करते हुए निम्नलिखित को कालानुक्रमिक क्रम में रखें। Place the following in order using the codes and symboling given below. Kesavananda Bharati, Gokulnath case, Minerva Mill, Sajjan Singh case. बताना जरा सन अगर आपको पता होंगे तो आप लगा लोगे। जैसे कि आपको पता है मिनर्वा मिल्स कब हुआ था? 1980 में हुआ था। केशवानंद भारती आपको पता है 1973 बहुत ज्यादा प्रसिद्ध मामला है जिसकी जानकारी आपको होना चाहिए। गोकुलनाथ 1967 है और साथ ही साथ सज्जन सिंह 1965 है। तो आप जल्दी से सन बता दिए हैं तो आप इसको जमा सकते हो, जमा देना क्वेश्चन नंबर 23 को, सही आंसर आएगा आपके पास 4, 2, 1 और 3, मतलब सी आंसर सही होगा। ठीक है, प्रश्न क्रमांक 24, महालेखाकार का नाम परिवर्तित कर नियंत्रक महालेखा परीक्षक किस वर्ष किया गया? In which year was the name of accountant general change the change to controller and auditor general? अच्छा है, सीएजी कब बनाया गया यही पूछ रहा है आपसे कि सीएजी का ये जो नाम है वो अकाउंटेंट जनरल से कब सी नियंत्रक महालेखाकार परीक्षक के रूप में बना। क्वेश्चन नंबर चौबीसवा, उन्नीस सौ, सॉरी, अठारह सौ छियासठ में इसका नाम बदलकर नियंत्रक एवं महालेखाकार परीक्षक के रूप में रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राज्य लोक सेवा आयोग अपने कार्य की वार्षिक रिपोर्ट राज्यपाल को देता है? यूनिट नंबर 10 के क्वेश्चन है। Under which article of the constitution does the state public service commission given the annual report and of its work to the governor? बताइए राज्यपाल को किस आर्टिकल के अंतर्गत रिपोर्ट सौंपी जाती है? है ना, राज्य लोक सेवा आयोग 323, जिसके तहत वह राज्यपाल को अपनी रिपोर्ट सौंपता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 पे कि ईबे कंपनी की स्थापना कब हुई थी? ईबे कंपनी कहाँ की कंपनी है? ईबे, ईबे जो कंपनी है वो यूएसए कंपनी है, है ना, मल्टीनेशनल कंपनी है। कब स्थापना की गई थी, किसके द्वारा भैया? याद रखना ये प्रश्न पूछा जा सकता है। पीआरए के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। कब स्थापना की गई थी? तो 3 सितंबर 1995 को इसकी स्थापना की गई थी। ईबे कंपनी संयुक्त राष्ट्र संघ की, पीआरए इसके संस्थापक है, याद रखना। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 27। राज्य निर्वाचन आयोग नगरीय निकायों के निर्वाचन का संचालन किस अनुच्छेद के तहत करते हैं? Under which article does the state election committee conduct the elections of urban bodies? अच्छा प्रश्न है। नगरीय निकायों का निर्वाचन का संचालन किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? अनुच्छेद झाला, इसको झाला याद करते हैं हम लोग, झा, झगड़ा होता है निर्वाचन में तो झा, झा जेडे 243 जेडे याद कर लेना, निर्वाचन झगड़ा, झगड़ा। ठीक है, एसएससी जीडी में आएगा कि नहीं आएगा? आएगा, ये जीएस में आ सकता है भाई। चलो, निम्न को सही सम्मिलित करें, मैच द फॉलोइंग करेक्टली। तीर्थंकर दिए हुए हैं और उनके चिन्ह यानी प्रतिमा पर जो, अ, इमेजेस आती हैं वो दिए गए हैं। आदिनाथ, मल्लीनाथ, पार्श्वनाथ और संभवनाथ। बताएँ, जैन होंगे उन पे पता होगा, जो जैन नहीं होंगे उन्होंने किताबों से तो पढ़ा ही होगा। जी बोले। आदिनाथ वृषभ होगा, मल्लीनाथ का जल कलश होगा, पार्श्वनाथ का सर्प होगा, संभवनाथ का अश्व होगा। तो आप लोग उत्तर मिला सकते हो। ठीक है, पहले का वन वन हो गया, बी फोर फोर हो गया, ये ए आंसर इसका सही आंसर है। प्रश्न क्रमांक 30 की ओर गाड़ी बढ़ेगी। अशोक का रुम्मिनदेई स्तंभ संबंधित है, ये भी बड़ा पूछा जाता है। Rummindei pillar of Ashoka is related to Buddha के जन्म से, from the birth of Buddha, Buddha के ज्ञान प्राप्ति से, by attending enlightenment of Buddha, Buddha के प्रथम उपदेश से, या फिर बुद्ध के शरीर त्याग से, by the death of Buddha. Rummindei स्तंभ का संबंध किससे है?
बुद्ध के जन्म से संबंधित है रुमनदई का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस देश की साक्षरता दर विश्व में अभी तक सबसे अधिक है? Very good. Which of the following countries has highest literacy rate in the world? किस देश की साक्षरता अभी भी सबसे ज्यादा बढ़ी हुई है? रशिया ही है वो जहां पे सबसे ज्यादा साक्षरता है विश्व में, रूस की, याद रखना। वेरी गुड सारा। अगला, निम्न को सम्मिलित कर दीजिए भैया, मैच द फॉलोइंग करेक्टली। तांबा, गैस प्लांट, एल्यूमिनियम और पेट्रोलियम, उसकी ख-, खदानें पूछी गई हैं। तांबे का खेतड़ी आपको याद है, जब तांबे का खेतड़ी तुम्हें याद है तो तुम्हारा ये विकल्प तो कट गया, ठीक है। फिर उसके बाद गैस प्लांट के लिए तुम्हें औरैया जाना होगा, ठीक है, चले जाएंगे, ठीक है, तो ये कट गया। एल्यूमिनियम के लिए और पेट्रोलियम के लिए, एल्यूमिनियम के लिए आपको पता है कोरबा है ना, और पेट्रोलियम के लिए आपको पता है कोची। तो आंसर आपका सही कौन सा होगा? थर्टी टू का, थर्टी टू का ए आंसर बिल्कुल सही है। तांबा है आपका खेतड़ी में और साथ ही साथ गैस प्लांट औरैया उत्तर प्रदेश में, यूपी, ठीक है, एल्यूमिनियम कोरबा छत्तीसगढ़ और पेट्रोलियम कोची, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक तैतीस, किस नक्षत्र मंडल को सप्तऋषि कहा जाता है? Which constellation is called Saptarishi? Ursa Major, Materni, Small Bear या अराइन? जी, अर्सा मेजर सप्तऋषि के रूप में जाना जाता है। बचपन से ही आपने ये पढ़ा भी है और सीखा भी है, ठीक है। भारतीय क्रिकेट टीम ने एशिया कप कितनी बार जीता है? बहुत बढ़िया। और आपको मैंने एशिया कप भी पूरा पढ़ाया है, अलग से क्लास ली है यूनिट नंबर एट की, है ना। एशिया कप बहुत अच्छे से पढ़ाया है, ये तो आपने पढ़ा ही हुआ है भाई। How many times has the Indian cricket team was won in Asia, won Asia cup? Thirty four का क्वेश्चन है, बताना है ना। दो हज़ार तेईस को मिला दो तो आठ बार एशिया कप भारत टीम जीत चुका है। कब कब जीता है? उन्नीस सौ चौरासी में, उन्नीस सौ अट्ठासी में, उन्नीस सौ नब्बे में, उन्नीस सौ पंचानवे में, दो हज़ार दस, दो हज़ार सोलह, दो हज़ार तेईस, है ना, और उन्नीस सौ इक्यानवे, ठीक है। दो हज़ार तेईस, दो हज़ार अठारह और दो हज़ार तेईस, अब सही है, ठीक है।
सबसे ज्यादा भारत ने जीता है 8 बार 2023 को मिला करके। श्रीलंका से इस बार जीता और बड़ा ही रोचक मैच खेला और बढ़िया तरीके से काम हो गया। ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान था? What is India's position in the global fire power index 2023? बताएं। फोर्थ रैंक किसने हासिल की है? फोर्थ रैंक किसने हासिल की है, याद रखना। और रैंक हासिल करके यह चौथे स्थान पर रहा है, है ना। अमेरिका जो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स में यूएसए का प्रथम स्थान था, रूस का इसमें दूसरा स्थान था और चीन को इसमें तीसरा नंबर मिला है। तो सबके नंबर याद कर लो ताकि ये आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाए। ठीक, चलिए। अंडमान निकोबार द्वीप समूह को एक महत्वपूर्ण चोटी माउंट डायवोलो कहाँ स्थित है? Where is Mount Diablo and important mountain peak of Andaman and Nicobar Island located? Uttar Andaman, Madhya Andaman, दक्षिण अंडमान या फिर ग्रेट अंडमान में? बताना जी। मध्य अंडमान निकोबार में यह महत्वपूर्ण माउंट डायबोलो स्थित है, जो कि अंडमान का ही सबसे ऊंचा बिंदु है। ठीक है, याद रखना। चलिए, तिलैया बांध किस नदी पर है? Tilaiya Bandh is built on this river. Damodar, Barakar, Konar या उसरी? बोलो। बराकर, बराकर ये दामोदर नदी का ही पार्ट है, पर बनाया गया है दामोदर में, बराकर में। यदि राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्य किसी कदाचार के दोषी पाए जाते हैं तो जांच किसके द्वारा की जाती है? If a member of the state public commission is found guilty of any misconduct then the investigation is conduct by whom? राज्य के उच्च न्यायालय द्वारा by the high court of the state, सर्वोच्च न्यायालय द्वारा बाय द सुप्रीम कोर्ट, संसद द्वारा बाय द पार्लियामेंट और विधानमंडल द्वारा बाय द लेजिस्लेचर। बताओ क्वेश्चन नंबर 38। अरे भाई, राज्य लोक सेवा आयोग की बात होगी तो फिर ये सर्वोच्च न्यायालय में ही केस जाएगा, ये आपको ध्यान में रखना है, है ना। वेरी गुड विद्या। तैमूर लंग के किस वर्ष भारत पर आक्रमण किया, बड़ा पूछा जाता है। In which year did Timur Lang attack India? जी बताएंगे। तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे में भारत पर आक्रमण किया था, ठीक है, तेरह सौ अंठानवे में। होयसल स्मारक पाए जाते हैं। Hoysala monuments are found in Hampi और हॉस्पेट में, हेलोबिडू और वेलूर में, मैसूर <coughs> और बेंगलोर में, श्रृंगेरी और धारवाड़ में।
हाँ जी बताना। हेलोबीडी और बेलूर में यह होयसल जो स्मारक है वो आपको देखने को मिलते हैं। भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर जी में दिए गए विशिष्ट उपबंध किस राज्य से संबंधित है? The specific provision given in article 371 G of the constitution of India relate to which state? Jammu Kashmir, Jharkhand, Mizoram और नागालैंड। बताएं। जनजातीय विरासत को रक्षा करने के लिए मिजोरम। याद रखना ये जो विशेष उपबंध है वो जनजातीय विरासत को रक्षित करने के लिए है, जनजातीय विरासत की रक्षा से संबंधित है। ठीक है। मांडू वास्तुकला का किस वास्तुकला का साक्षी है? Mandu is a witness of architecture. बताइए, ईरानी, तुर्की, पार्शियन और अफगानी। बोले। बिल्कुल अफगानी वास्तुकला का एक बहुत अच्छा साक्षी मांडू देखने को मिलता है। रैपिड फायर है, पूरा वीडियो सॉल्यूशन है, आपने क्या किया कल के टेस्ट में उसी के बारे में चर्चा कर रहे हैं। मध्य प्रदेश खाद्य आयोग का गठन किस तारीख को किया गया? On which date was the Madhya Pradesh state food commission formed? बताइए जरा क्या उत्तर है? 21 जुलाई 2017। और ये राज्य खाद्य आयोग का अधिनियम कब आया था? ये जो राज्य खाद्य आयोग का अधिनियम था वो 2013 का अधिनियम था और इसकी स्थापना हुई थी 21 जुलाई को, याद रखना 21 जुलाई को इसकी स्थापना की गई थी। केंद्रीय सूचना आयोग के गठन की शक्ति निम्न में से किसके पास है? Who among the following has the power of constitution the Central Information Commission? केंद्र सरकार, राज्य सरकार, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री। बताएं। केंद्रीय सूचना आयोग कब है भैया? एक्ट 2005 का एक्ट है, तो फिर वो केंद्र गठन की शक्ति किसके पास है? सिर्फ और सिर्फ केंद्रीय सूचना आयोग के गठन की शक्ति केंद्र सरकार के पास ही है। भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूलभूत लक्षण कौन-कौन से हैं? The basic characteristics of the political system in India are, एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, राजनीतिक व्यवस्था पूछी गई है, एक लोकतांत्रिक गणतंत्र है, इसमें संसाधनात्मक रूप की सरकार है, सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में निहित है, यह एक एकीकृत शक्ति का प्रावधान करती है। क्वेश्चन नंबर 45। एकीकृत शक्ति तो नहीं है भैया भारतीय, एकीकृत तो नहीं है बिल्कुल। भारत की सत्ता की जन, भारत की जनता सर्वोच्च है, संसदात्मक है, लोकतांत्रिक है, इसका मतलब है 1 और 3 और 2 सही है बिल्कुल।
निम्न को सही सम्मिलित करें। मैच द फॉलोइंग करेक्टली। भारतीय संविधान का भाग जो नौ है वो पूछा जा रहा है, तो आपने पढ़ा हुआ है कि भाग जो नौ है वो पंचायतों के लिए है, इतना तो मुझे समझ में आ पा रहा है अभी, ठीक है। भारतीय संविधान का पाँच छः सात आठ, भाग आठ कौन सा है, है ना। भारतीय संविधान का भाग चार ए कौन सा है, चार ए मूल कर्तव्य है। भारतीय संविधान का भाग नौ ए क्या है ये पूछा जा रहा है, तो हम क्या लगाएं उत्तर बताना। बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका ए। भारतीय संविधान जो नौ है वो पंचायत है। भारतीय संविधान का भाग जो आठ है वो संघीय क्षेत्र है। भारतीय संविधान का भाग जो चार ए है वो मूल कर्तव्य है, और भारतीय संविधान का भाग जो नौ है वो नगर पालिका होगा, इसलिए ए फॉर एप्पल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, फ्लेमिंग का वाम हस्त नियम किससे संबंधित है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। What is the Fleming left hand rule related? धारा का विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र, आपने पढ़ा होगा ये नियम है ना, चुंबक पर चुंबकीय क्षेत्र, चुंबक पर विद्युत क्षेत्र और धारा पर चुंबकीय क्षेत्र, पढ़ा है ना। Magnetic field on the current, बड़ा अच्छा प्रश्न है और बड़ा अच्छा फिजिक्स जब पढ़ा होगा आपने तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। प्रश्न क्रमांक अड़तालीस, श्यानता के बारे में विस्कोसिटी है ना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? Which of the following statement about viscosity is false? गैसों की।
आवाज आ रही है? चेक करिए सभी स्टूडेंट, चेक करें आवाज आ रही है क्या? ठीक है, अब आवाज आने लगी होगी। बंद। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 50 की ओर। मध्य प्रदेश में फूल अनुसंधान केंद्र कहाँ है? वेयर इज द फूल अनुसंधान केंद्र? अभी जो महक रहे हैं मामा जी, वो अपने गृह जिले से ही महक रहे हैं। बुधनी सीहोर में इजराइल के सहयोग से, इजराइल के सहयोग से इसकी स्थापना की गई है, फूल अनुसंधान केंद्र सीहोर। ठीक है, ये 50 क्वेश्चन हो गए हैं। बाकी सफलता बैच भी लॉन्च हो गया, आप इसको भी देख लीजिए। साप्ताहिक टेस्ट होता है फ्री ऑफ कॉस्ट 10 बजे, और इसका प्रत्येक सोमवार आपको वीडियो सॉल्यूशन मिलता है। तो थोड़ा सा देख लेना कि ये हर संडे का जो टेस्ट होता है उसका ही वीडियो सॉल्यूशन आपको यहाँ पर मिल रहा है। बाकी मैं नेक्स्ट 50 क्वेश्चन भी आपके सामने लाके आ रही हूँ, थोड़ा सा फोकस होके देखना। लास्ट 50 क्वेश्चंस और बचे हैं और फिर इसके बाद आपका ये वीडियो सॉल्यूशन भी व्यवस्थित रूप से हो जाएगा। ठीक है, तैयार है 50, नेक्स्ट 50 क्वेश्चन के लिए सभी, नेक्स्ट 50 क्वेश्चंस। चलिए पार्ट 2 देखते हैं इसका। ये 1 अक्टूबर को टेस्ट हुआ था, मतलब कल ही हुआ था, याद रखना। आप भी अगर टेस्ट देना चाहते हैं तो आप winners institute के एप्लीकेशन पर जाकर के इस टेस्ट को फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं। ठीक, चलिए, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य। Which of the following statement is false? यहाँ पर आपको कुछ सिटी लिखी हुई है और डिविजन्स लिखे हुए हैं। पूछा जा रहा है कौन किस डिवीजन में। <clears throat> Agar Malwa, Ujjain, very good.
ठीक, हरदा शहडोल में है, ये तो गलत दिख रहा है। अनूपपुर शहडोल में ये सही है, छतरपुर सागर में ये सही है। हरदा है जो नर्मदापुरम संभाग में है, नर्मदापुरम, नर्मदापुरम, ठीक है, याद रखना। चलिए, निम्नलिखित में से किस पठार को चंबल का उप आर्द्र प्रदेश कहा जाता है? Which of the following plateau is called sub humid region of Chambal? Madhya Bharat का पठार, मालवा का पठार, बुंदेलखंड का पठार या फिर रीवा पन्ना का पठार? किसको उप चंबल का उप आर्द्र प्रदेश कहा जाता है? ऑब्वियस सी बात है, चंबल है तो आपको सेंट्रल इंडिया का प्लेट्यू इसमें देखने को मिलेगा। नंबर बहुत कम आए हैं, कोई बात नहीं है, चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुठालिया सिंचाई परियोजना मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Suthalia irrigation project is located in which district of Madhya Pradesh? Betul, Sehore, Bhopal और राजगढ़। बताना। पार्वती नदी पे बनी है, याद है? पढ़ रहे हो? पार्वती नदी पर बनी हुई है सुठालिया। कहां पर? राजगढ़ में। याद रखना, राजगढ़ में पार्वती नद पर नदी पर एक अच्छी परियोजना शुरू होने जा रही है, वो है सुठालिया। क्वेश्चन नंबर 54, निम्न को सही सम्मिलित करें। Match of the following correctly. पर्वत शिखर है और स्थिति है Elbrus, Kilimanjaro, Mount Cook और मैकिनले, न्यूजीलैंड, यूएसए, तंजानिया और रूस। बताइए 54 माउंट एल्ब्रुस जो है वो रूस में है, मैच कर दो। जो किलीमंजारो है वो तंजानिया में है, मैच कर दो। माउंट कुक जो है, कुक है न्यूजीलैंड में और मैकिनले है संयुक्त राज्य अमेरिका में। तो सही उत्तर यहाँ पर किसका होगा? तो पहले का होगा फोर फोर थ्री वन, ठीक है, तो सही उत्तर होगा 54 का ए। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स। निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। Consider the following statement and select the correct answer from the codes given below. पृथ्वी के अक्ष के उत्तरी सिरे को उत्तरी ध्रुव कहते हैं। ओके, 45, 45 डिग्री अक्षांश की विश्व लंबाई विषुवत रेखा की आधी होती है। पृथ्वी के अक्ष की समांतरता है। अपसौर अवस्था में पृथ्वी के परिभ्रमण की गति तीव्र होती है। क्वेश्चन नंबर 55, पृथ्वी के अक्ष के उत्तरी सिरे को उत्तरी ध्रुव कहते हैं, ठीक है, ठीक है। पृथ्वी के अक्ष की समांतरता होती है, ये भी सही है। वन और थ्री ही सही होगा दिए गए प्रश्न में। प्रश्न को थोड़ा सा ध्यान पर रखना, ठीक है स्टूडेंट्स। सोना नहीं, वीडियो को लाइक करते जाना जितने स्टूडेंट लाइव देख रहे हैं बच्चा। गिद्धराज पर्वत मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? In which district of Madhya Pradesh is Giddharaj mountain located? Umaria, Harda, Satna और ग्वालियर। बताएं कहां पर स्थित है गिद्धराज पर्वत? सतना में स्थित है। कहां पर भैया? तो अगर आप घूमने जाओ, मूड बने तो रामनगर तहसील जाना, यहां पर आपको यह पर्वत मिल जाएगा। रामनगर तहसील में एक पवित्र पर्वत है धार्मिक दृष्टि से, ठीक है। चलिए, मध्य प्रदेश जल महोत्सव पहली बार कब मनाया गया था? तो मैं ये बता दूं कहाँ मनाया गया था, जल्दी मुझे कमेंट सेक्शन में जल महोत्सव कहाँ पर, मैं आपको बताती हूँ कब मनाया गया था। तो ये फरवरी 2016 में यह मनाया गया था। ये कहाँ पर है? भारत का सबसे बड़ा मानव निर्मित वन हनुवंतिया। हनुवंतिया कहाँ पर है भैया? हनुवंतिया है आपका खंडवा डिस्ट्रिक्ट में, वाटर पार्क ऑफ एमपी, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है? Which of the following is antivirus software? जी याद रखना, अवीरा आप लोग यूज भी करते होगे अपने पीसीज में। अवीरा एक एंटीवायरस टापू है, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कंप्यूटर का स्विच ऑन करते हैं तो बूटिंग प्रोसेस करता है। Okay, when the computer is switch on the booting process take place, power on, self start, reliability test, correct function test या इंटीग्रिटी टेस्ट। 59 पता है, play on self test is the right answer. जब आप कंप्यूटर को ऑन करते हो तो play on self test. Question number 60, native marriage act किस वर्ष पारित किया गया था? In which year was the native marriage act passed? हाँ जी, ईसाई विवाह अधिनियम। नेटिव मैरिज एक्ट किसे कहते हैं बेटा? ईसाई विवाह अधिनियम, ईसाई विवाह अधिनियम, याद रखना है ना। कब आया था? ये आया था 18 जुलाई उन्नीस सौ अठारह सौ बहत्तर में आया था, है ना, वायसराय नॉर्थ बुक के द्वारा, ब्रुक के द्वारा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी याद रखना। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन, एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? When did Gandhi ji give the slogan of Swaraj in one year? अच्छी बात है, गांधी जी का प्रश्न है और आज अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, गांधी जी जयंती मनाया जा रहा है। उत्तर दो, उत्तर देना जी। सिक्सटी वन, बिल्कुल, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस के दौरान यह बात कही गई थी। मध्य प्रदेश में वर्तमान में मध्य प्रदेश का कितना क्षेत्र सिंचित है? हाउ मच एरिया अप्रोक्सीमेटली, है ना, not for confirm, of Madhya Pradesh is irrigated at present? twenty five, twenty nine, thirty seven और फोर्टी नाइन, सिक्सटी टू। जी याद रखना कि थर्टी सेवन परसेंट मध्य प्रदेश का क्षेत्र अभी सिंचित है। ट्रिक याद कर लेना स्टूडेंट, कुंती सबसे ज्यादा जो सिंचाई है वो कुएं से है, फिर उसके बाद नलों से है और त से तालाब से है, ये भी याद रख लेना। एक ट्रिक भी याद कर लेना। और thirty seven of area Madhya Pradesh का अभी है, ठीक है, याद रखना, ट्रिक भी याद कर लेना। <coughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। जनगणना दो हज़ार ग्यारह के अनुसार मध्य प्रदेश के सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिलों के सही क्रम का चुनाव करें। According to the census 2011, choose the correct sequence of the most populous district of Madhya Pradesh. बोलो बोलो। <coughs> हाँ जी, ओहो, इजसा याद कर लो ट्रिक, बिना ट्रिक के तो मैं नहीं पढ़ती भाई। इजसा भारी, सर्वाधिक जनसंख्या इंदौर, जबलपुर, सागर, भोपाल और रीवा। इजसा भारी याद रख लोगे, ट्रिक है। मजे आ रहे ट्रिक में, एक के साथ एक फ्री मिल रही है मुझे। जैसी जैसी ट्रिक याद आती जा रही है मैं आपको बताती जा रही हूँ, ठीक है। लिख लेना आप लोग कहीं पर ताकि आप लोग को भी पता चल जाए।
अरुणा शानबाग पुरस्कार किसे दिया जाता है? Who is given the Aruna Shanbaug पुरस्कार? महिला सशक्तिकरण, महिला विकास, महिला हिंसा या फिर ऑल ऑफ द अबव। याद रखना, महिला हिंसा के खिलाफ काम करने वालों को 2015 से यह पुरस्कार शुरू किया गया है, अरुणा शानबाग पुरस्कार। याद रखना स्टूडेंट, 2015 से यह पुरस्कार महिला हिंसा के खिलाफ काम करने वालों को दिया जाता है। ठीक है जी, ये मेरी ट्रिक है, मैंने ही बनाई है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमीर-, अमेरिकी परिसंघ में समान रूप से पाया जाता है? Very good. Which of the following characteristics is found in common in the Indian and the American Confederation? एक ही नागरिकता नहीं भैया, संविधान की तीन सूचियां, न्यायपालिका की द्वैधता या संविधान के निर्वाचन की परिसंघीय उच्चतम न्यायालय। याद रखना, परिसंघीय उच्चतम न्यायालय का जो कंसेप्ट है वो इंडियन और अमेरिकन में दोनों में सेम है। चुनाव आयोग द्वारा राजनीतिक दलों के पंजीयन की व्यवस्था की गई है। Okay, arrangement for registration of political parties have been made by the election commission. Question number 66, क्या उत्तर होगा? ये जो दलों का जो पंजीयन की व्यवस्था है उसका एक्ट याद रखना, चूंकि चुनावी माहौल है, ये परीक्षा में पूछा जा सकता है। जन प्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 है ना। बहुत मजा आ रहा है मैम आपकी ट्रिक, ऐसे तो ट्रिक बहुत मिलेंगी और खासकर एमपी जब पढ़ोगे ना तो ट्रिकों की भरमार मिलेगी आपको, धय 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 धय। ठीक है, प्रश्न क्रमांक 67, हीरा भूमिया का मेला निम्न में से कौन से महीने में लगता है? वाह, Hira Bhumiya fair is held in which of the following month? जी याद रखना, यही महीना है जो चल रहा है, अगस्त से सितंबर माह। कहाँ लगता है भैया? याद रखना ग्वालियर में लगता है। किसकी याद में लगता है भैया? हीरामन बाबा के याद में लगता है, हीरामन बाबा की याद में लगता है। ठीक है, भाद्रपद महीने में, भाद्रपद महीना यही है। बांधवगढ़ किस वंश की राजधानी थी? Bandhavgarh was the capital of which dynasty? नागवंश, माघराज वंश, सातवाहन वंश या वकाटक वंश? याद करो भाई, पढ़ा होगा आपने। माघराज वंश की राजधानी थी, जिसका हेडक्वार्टर भैया कहाँ था? इसका हेडक्वार्टर उमरिया था। और अगर आपको इसके बारे में और जानकारी लेनी है तो बांधवगढ़ किले को देख लोगे, सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। नेक्स्ट, नरसिंहपुर क्षेत्र का प्रमुख विद्रोही नेता कौन था? Who was the main rebel leader of, uh, Narsinghpur region? Meharban Singh, Dhillan Shah, Madan Shah या हिम्मत सिंह? बताएं।
जी याद रखना, मेहरबान सिंह ही वह व्यक्ति थे जो कि नरसिंहपुर क्षेत्र के विद्रोही में मेहरबान थे। अगला, महू में सैनिक विद्रोह कब हुआ था? Mhow military rebellion took place in 1840, 57, 58, 15 अगस्त अठारह सौ सत्तावन, 26 जनवरी 1860। याद रखना है स्टूडेंट, 1 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को यह विद्रोह हुआ था। किसने किया था? तो याद रखना बच्चे, मोहम्मद अली बेग ने। मोहम्मद अली बेग ने नेतृत्व में यह आंदोलन शुरू हुआ था। ठीक है, ये शुरू जब हुआ था ना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, तो ये शुरू हुई थी नीमच से। नीमच से शुरू हुई थी। किसने की थी? तो 3 जून अठारह सौ सत्तावन को मोहम्मद अली बेग के द्वारा शुरू की गई थी। अब बात करते हैं महू में, चूंकि प्रश्न में महू पूछा गया है, तो महू में 1 जुलाई को हुई थी 1857 में। कौन था भैया? सादत खान। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में बाजीराव प्रथम ने पुर्तगाली से बेसिन को जीत लिया था? In which year did Bajirao Pratham conquer the basin from the Portuguese? 1738, 1741, 1739 या 1740? बिल्कुल बिल्कुल सत्रह सौ उनतालीस में बाजीराव प्रथम पुर्तगालियों से बेसिन को जीता था, याद रखना। अगला प्रश्न, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? According to the 2011 census, which is the district with the highest literacy rate in India? Kottayam, Champhai, Serchhip या एर्नाकुलम? बताना जरा स्टूडेंट, आपने क्या लगाया था? जो सर ना छुपाए कभी वो है लिटरेचर, जो वो है पढ़ा लिखा, तो वह 72 सर छिपाई है, सिर छिपाई याद कर लेना है ना, जो कि मिजोरम का है स्टूडेंट, याद रखना, मिजोरम का यह जिला जो सबसे ज्यादा पढ़ा लिखा है 2011 की जनगणना के अनुसार। भोपाल के दोस्त खान ने किस वर्ष में अंतिम सांस ली थी? In which year did Dost Khan of Bhopal breathe his last? 1728, 1827, 1726 या फिर 1825? जी 1726 में, लगभग 66 साल ही जिए थे और चले गए। ये क्लास रोज नहीं होती भैया, सिर्फ वीडियो सॉल्यूशन होता है संडे का जो होता है वो, ठीक है। भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई? When was the Election Commission of India established? भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना कब हुई? 25 जनवरी को निर्वाचन दिवस मनाया जाता है और 1950 में इसकी स्थापना हुई थी, याद रखना स्टूडेंट्स।
भारत के राष्ट्रपति ने कि जिस एकमात्र मामले में वीटो शक्ति का प्रयोग किया था वह कौन सा मामला था? अच्छा प्रश्न है। The only case in which the president of India used the veto power was Hindu code bill, पैसा अधिनियम, पेशा अधिनियम, भारतीय डाकघर संशोधन विधेयक या फिर आपका दहेज प्रतिषेध। याद रखना वो संशोधन विधेयक डाकघर से संबंधित था, इसमें वीटो पावर का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? याद रख लेना, ज्ञानी जेल सिंह ने। ज्ञानी जेल सिंह ने सबसे पहले जो राष्ट्रपति थे उन्होंने सबसे पहले इस वीटो पावर का प्रयोग डाकघर डाकघर संशोधन अधिनियम में किया था। Very good Vaishali, very good, appreciate. प्रश्न क्रमांक छिहत्तर, जनजातीय गौरव दिवस, भैया ये तो कैसे भूलोगे, इसी वर्ष भारत की, अब इसी वर्ष का मतलब है कि 2022 में भारत की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू मध्य प्रदेश के शहडोल में आई थी इस दिवस को मनाने के लिए। याद करे रहना, भूलना नहीं, यह दिवस मनाया जाता है 15 नवंबर को। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न क्रमांक 77, मध्य प्रदेश साहित्यिक परिषद द्वारा दिए जाने वाले निम्न पुरस्कार और उसका क्षेत्र बता दो, है ना। याद रखना रामचंद्र शुक्ल तो प्रसिद्ध है आलोचना करने के लिए, आलोचक ही थे वो तो भैया, ठीक है। सेठ गोविंद दास गोविंद करते हैं नाटक, ठीक है भैया। फिर है वीर सिंह उपन्यास लिखने के लिए और भवानी प्रसाद मिश्र सतपुड़ा के घने जंगल नामक कविता के लिए, तो कविता के क्षेत्र में तो सही उत्तर क्या हो जाएगा स्टूडेंट? ए 4 3 2 1, ठीक है। Very good Neeraj, very good. अगला, मध्य प्रदेश में एक वर्ष में कम से कम एक ग्राम कम से कम ग्राम सभा कितनी बैठक बुलाई जा सकती है? In Madhya Pradesh what is the minimum number of Gram Sabha meeting that can be called in a year? बताइए। याद रखना चार बैठकें बुलाने का है कि कम से कम चार बैठकें तो आप बुलाओ ही भैया, उसमें आपके सरपंच भी होंगे, उप सरपंच भी होंगे, समस्त ग्राम सभा होगी। पूर्ण स्वचालित रोबोट किस शताब्दी के मध्य प्रस्तुत हुए थे? In the middle of which century were fully automatic automatic robots introduce? सत्रहवीं शताब्दी, अठारहवीं शताब्दी, उन्नीसवीं शताब्दी या फिर बीसवीं शताब्दी? भाई शत प्रतिशत अगर पूर्ण स्वचालित रोबोट की बात की जाए, ऑटोमेटिक रोबोट की बात की जाए तो उसकी शताब्दी बीसवीं थी, याद रखना। रोबोटिक शब्द का पहली बार प्रयोग किस नाटक में किया गया था? Very good. In which play was the word robotic used for the very first time? बताइए।
जी, वह नाटक का नाम था ना ये रुर, रुर वो नाटक था जिसमें सबसे पहले इसका प्रयोग किया गया था रोबोट शब्द का, याद रखना। हाइपरटेक्स्ट का आविष्कार किसने किया था? हाइपरटेक्स्ट कैसे भूल सकते हो? हाइपरटेक्स्ट का आविष्कार टेड नेल्सन कब किया था? याद रखना 1963 में इसका आविष्कार किया गया था, भूलना मत, परीक्षा में पूछा जा सकता है। ठीक है मनीषा, ठीक है, चलिए। निम्नलिखित में से किसकी ट्रांसमिशन गति अधिकतम है? Which of the following has the fastest transmission speed? Twist wire pairs, coaxial cable, optical fibre और माइक्रोवेव। बताओ। ऑप्टिकल फाइबर है भाई, सबसे ज्यादा ट्रांसमिशन गति है <clears throat> सबसे ज्यादा है ना, सूचना के लिए यही प्रयोग किया जाता है। Very good. Next question, Baredi नृत्य में दीवारी वास्तव में क्या है? वेरी गुड, है ना। What exactly in Devari in Baredi dance? Baredi मत प्रदर्शन में पूर्व की कविता, पश्चात की कविता, नृत्य के द्वारा पहने गए आभूषण या उनके द्वारा पहने गए वस्त्र। याद रखना ये कविता का ही रूप है। प्रदर्शन के पूर्व पहने, पहने गए वस्त्र के लिए बरेदी में प्रयोग किया जाता है दीवारी को। अनिल काकोडकर कौन है भैया? अनिल काकोडकर बड़वानी से संबंधित है, याद रखना स्टूडेंट्स। इनको विज्ञान पुरुष भी कहा जाता है, विज्ञान पुरुष भी कहा जाता है। कहाँ का? तो मध्य प्रदेश का विज्ञान पुरुष कहा जाता है। पद्म विभूषण पुरस्कार इनको कब मिला था? सन 2009 में इन्हें पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया था, याद रखना, ठीक है। चलिए, सीतामढ़ी मंदिर का समूह कहाँ पर है? Sitamarhi group of temple is located in Bhojpur, Chanderi, Karanpur और मंडला। याद रखना, चंदेरी, अशोकनगर, चंदेरी, अशोकनगर, ये वही क्षेत्र है जहां पर सीतामढ़ी मंदिर स्थित है, पुरातात्विक स्थित है, वास्तुकला के लिए महत्वपूर्ण रूप से जाना जाता है। चार्जर पॉइंट मध्य प्रदेश में किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? वेरी गुड, आप जब जाओ तो फोन की चिंता मत करना, फोटो ले सकते हो। In which national park of Madhya Pradesh has charger point situated? Kanha, Madhav, Pench और बांधवगढ़, बताना। <laughs> ठीक है, चार्जर पॉइंट बाकी सफेद बाघ, बाघ, सफेद बाघ का नाम है भैया, ठीक है, व्हाइट टाइगर का नाम है सफेद बाघ। चार्जर पॉइंट मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, सारी फेमस है।
चार्जर पॉइंट, ठीक है, सफेद बाघ चार्जर के नाम पर चार्जर पॉइंट निर्मित किया गया है, ठीक है। भोपाल आकाशवाणी केंद्र की स्थापना, पीएससी 2013 ने इंदौर आकाशवाणी केंद्र की स्थापना पूछी थी। When was the Bhopal radio station establish? 31 अक्टूबर 1956 को। और इंदौर का कब किया गया था भैया? इंदौर का किया गया था, याद रखना, 22 मई 1955 को, ठीक है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। राउटर्स ओएसआई मॉडल को किस लेयर का काम, किस लेयर पर काम करते हैं? On which layer of OSI model और do routers work? Question number 88। Network layer पर ही काम करेंगे ना भाई, राउटर्स नेटवर्क लेयर पर ही काम करेंगे, है ना, वेरी कॉमन। <laughs> चलिए प्रश्न क्रमांक 89, इसरो के सबसे भारी rocket L V M three M two में कितने उपग्रह को ऑर्बिट में स्थापित किया गया है? है ना, याद रखना, how many satellites has ISRO heaviest rocket L V M three M two placed in orbit? 35, 36, 31 और 32। कितना भैया? याद रखना 36 उपग्रहों को प्रशिक्षित किया गया श्रीहरिकोटा अंतरिक्ष केंद्र से। अंकटाड का मुख्यालय, very good, where is the headquarter of UNCTAD located? London, Brussels, जीवा, जेनेवा या लुसाने? बताओ जरा। व्यापार और विकास का संयुक्त राष्ट्र संघ है भैया, कहाँ पर है? जेनेवा में है। कब इसकी स्थापना हुई थी? याद रखना 1964 में अंकटाड की स्थापना की गई थी, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जेनेवा में है, ठीक। जी ट्वेंटी समिट 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? ये तो तुम्हें पता है, वेरी ऑब्वियस सा प्रश्न है ये तो भाई, ये तो दिल्ली में आयोजित किया गया था, ठीक है। और जी ट्वेंटी की मैंने अलग से क्लास ली हुई है यूट्यूब पर ही, आप लोग इसी चैनल पर जाकर के पूरा जी टी ट्वेंटी को मैंने पूरी परतें खोली है, ज़रूर उस क्लास को देखना ताकि आप लोग पूरी जी ट्वेंटी को पढ़ सको, परीक्षा उपयोगी। गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? वेरी गुड क्वेश्चन। गोरुमारा, याद रखना, गोरुमारा जो राष्ट्रीय उद्यान है वो पश्चिम बंगाल में स्थित है, याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बस लास्ट बचे हुए हैं। कोशक महल का निर्माण किस शासक ने किया था? Which ruler build Koshak Mahal? Very good. 93, Koshak Mahal कहाँ पर स्थित है भैया? चंदेरी में स्थित है। किसने बनवाया था? महमूद शाह खिलजी के द्वारा कौशक महल बनवाया गया था 1445 ईस्वी में। 1445 ईस्वी में कौशक महल का निर्माण किया था। मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा कितने जिलों में लागू की गई थी? अच्छा जी, 2006 की योजना है, ठीक है। कितने जिलों में लागू की गई थी? याद रखना कुल 18 जिलों में यह योजना लागू की गई थी, पता होना चाहिए आप लोगों को।
निम्न में से कौन मध्य प्रदेश के राज्यपाल नहीं थे? मोहम्मद शफी कुरैशी, बलराम जाखड़ थे, मंगू भाई पटेल तो भाई ठीक है, वी के दुबे, है ना, या फिर चार ऑप्शन है। मोहम्मद शफी कुरैशी भी रहे हैं, याद रखना, लेकिन बी के दुबे साहब मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री राज्यपाल नहीं रहे हैं, इसलिए दिए गए प्रश्न का उत्तर होगा डी फॉर डॉल। निम्न को सही सम्मिलित करना है, उत्परिवर्तन का नियम है ना, फिर है विकास का सिद्धांत, एक जीन एक एंजाइम या ऑपरेशन अवधारणा, और किन किन ने यह सिद्धांत दिया है ऐसा इसमें मेल बताना है। आपको पता है उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत है वो डी ब्रीज ने दिया है, ठीक है। आप सभी को पता है विकास का सिद्धांत डार्विन के द्वारा दिया गया है, ठीक। फिर उसके बाद है एक जीन का सिद्धांत बीडल और टैटम के द्वारा दिया गया है, और ऑपरेशन अवधारणा जैकब मोनेट के द्वारा की गई है। इसलिए दिए गए प्रश्न का सही उत्तर होगा बी फॉर बॉल। <laughs> तबीयत तो ऐसी है कि बस ईश्वर जानता है कि मैं खड़ी कैसे हूँ। ईश्वर और मेरे बीच का वार्तालाप है कि मैं खड़ी हूँ बस, है ना, ईश्वर की कृपा से। चलिए प्रश्न क्रमांक 97, निम्नलिखित में से कौन सा मखफी उपनाम से प्रचलित है? गुलबदन बेगम, नूरजहां, जैबुनिसा और रोशन आरा। याद रखना जैबुनिसा मखवी नाम से प्रसिद्ध। मखवी का अर्थ क्या होता है? गुप्त, और इसी नाम से ये कविताएं भी लिखते थे, इसलिए इसका नाम मखवी ही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं प्रश्न क्रमांक 98, 31 जनवरी 2023 को राष्ट्रीय महिला आयोग ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? याद रखना 31वां स्थापना दिवस राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा 31 जनवरी 2023 को मनाया गया है, याद रखना आप सभी स्टूडेंट, ठीक है। गुप्त बातें, ठीक है। 99 सेंचुरी होने वाली द गोल्डन ईयर्स पुस्तक के लेखक कौन है? द गोल्डन ईयर्स पुस्तक भाई हमारे अपने रॉस्किन बॉन्ड, रास्किन बॉन्ड के द्वारा यह पुस्तक लिखी गई है, याद रखना आप सभी लोग, ठीक है। Last question, last question of the this video solution क्या है क्वेश्चन कि आपको इनको कालानुक्रम जमाना है। कालानुक्रम जमाने के लिए इनका काल भी पता होना चाहिए। चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनतालीस में, सामूगढ़ का युद्ध हुआ था सोलह सौ अंठावन में, कन्नौज का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चालीस में, और दोराहा का या दोराई का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ बत्तीस में। तो अब आपको कालानुक्रम अगर जमाने को बोल रहा है तो सबसे पहले दोराई का युद्ध, फिर उसके बाद आपका चौसा का युद्ध, फिर उसके बाद कन्नौज का युद्ध, और then Samugarh का युद्ध। तो सही उत्तर होगा आपका बी फॉर बॉल। इस प्रकार कल जो एक अक्टूबर को winners institute में एप्लीकेशन पर और ऑफलाइन जो mppsc की एफएलटी हुई थी उसका वीडियो सॉल्यूशन आपके सामने है। थोड़ा सा ध्यान से देखना, अच्छे से तैयारी करना। सत्रह दिसंबर आपका टारगेटेड दिन है जिस दिन आपका एग्जाम होने वाला है, है ना। तो सारे स्टूडेंट ये वाला जो पेज है इसको ध्यान रखना, आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दस बजे इस मोड पे टेस्ट दो ताकि आपका रिवीजन बहुत बेहतर तरीके से बढ़ सके। आज का वीडियो सॉल्यूशन मैं यहीं रखती हूँ, है ना। मैं मिलती हूँ आपको कल फिर से शाम को पाँच बजे की क्लास में, जिसमें हम यूनिट एट को कवर कर रहे हैं mppsc में। तब तक के लिए धन्यवाद सभी को, खुश रहिए, शुभ रात्रि।